यशाया की पुस्तक अध्याय छे जिस वर्ष उजियाह राजा मर गया, मैंने प्रभु को बहुत ही उचे सिहासन पर विराजमान देखा, और उसके वस्त्र के घेर से मंदिर भर गया, उससे उचे पर साराब दिखाए दिये, उनके छचच पंक थे, और दो पंकों से वे अप अपने मुह को ढापे थे, और दो से अपने पाओं को और दो से उड़ रहे थे, और वे एक दूसरे से पुकार पुकार कर कह रहे थे, कि सेनाओं का यहवा पवित्र, पवित्र, पवित्र है, सारी पृत्वी उसके तेज से भरपूर है, और पुकारने वाले के शब्द से डेवडियों की नेवे डोल उठी और भवन धोय से भर गया। तब मैंने कहा हाई हाई मैं मारा पड़ा क्योंकि मैं अशुद्ध होट वाला मनुश हूँ और अशुद्ध होट वाले मनुश के बीच में मैं रहता हूँ। और मैंने सेनाव के यहुआ महा राजा दिराज को अपनी आँखों से देखा है। तब एक साराप हाथ में अंगारा लिये हुए जिससे उसने चिम्टे से वेदी पर से उठा लिया था, मेरे पास उड़ कर आया। और उसने उससे मेरे मुह को छो कर कहा, देख, इसने तेरे हो परम दूर हो गया और तेरे पाप ढापे गये। तब मैंने प्रफु का यहाँ वचन सुना, कि मैं किसको भेजू और हमारी और से कौन जाएगा। तब मैंने कहा, मैं वहाँ हूँ, मुझे भेजिद। उसने कहा, जाकर इन लोगों से कहें कि सुनते ही रहो, परंतु न पुजो, तु इन लोगों के मन को मोटे और उनके कानों को भारे कर और उनकी आखों को बंद कर, ऐसा नहों कि वह आखों से देखे और कानों से सुने और मन से बूझे और मन फिरावे और चंगे हो जाए। तब मैंने पुछा कि है प्रभु कब तक, उसने कहा, जब तक कि नगर यहां तक न उजड़े, कि उनमें कोई न रह जाए, और घर भी यहां तक न उजड़े, कि उनमें कोई मनुश्य न रह जाए, और देश उजाड और सुनसान न हो जाए, और यहवा मनुश्यों को उनमें से दूर न कर दे, और उसके बहुत से स्थान निर्जन न हो चाहे उसके निवासियों का दस्वा अंश रह भी जाए, तो भी वह भी नाशिया जाएगा। परम्तु जैसे छोटे वा बड़े बांज भुक्ष को काट डालने पर भी उसका ठुंड बना रहता है, वैसे ही पवित्रवंश उसके दस्वे अंश का ठुंड धहरेगा।